नमस्ते बच्चों, कैसे हो जी आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हो ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो देखिए बच्चों, हमने आपका जो चैप्टर नंबर एट है इशू ऑफ शेयर्स, इसको स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोग प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। तो अभी तक हमने कितने क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं? तो देखो बच्चों, एक से लेकर के सेवन तक के क्वेश्चंस को हमने कंप्लीट कर लिया है। और यहाँ पर अभी इस वीडियो में कौन सा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, तो क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है बच्चों। तो इसके लिए आपको आ जाना है आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 343 पर, ठीक है। तो चलिए टेक्स्ट बुक ओपन कर लीजिए जल्दी से और अपने हाथ में पेंसिल ले लीजिए, फिर हम लोग क्वेश्चन को रीड करते हैं। तो देखो बच्चों क्या दिया है, pass journal entries for the forfeiture and reissue of shares in the following cases. यानी यहाँ पर बच्चों कुछ केसेस दिए गए हैं, टोटल तीन केसेस हैं, ठीक है। तो हर एक कंडीशन को हमें अच्छे से समझना है और फिर उसके लिए जर्नल एंट्री पास करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कंडीशन नंबर ए क्या दिया है कि Asha limited forfeited hundred equity shares of rupees twenty each fully called up. देखो बच्चों पहले इतने का मतलब समझना, हाँ देखो आशा लिमिटेड है जिन्होंने क्या किया, हंड्रेड इक्विटी शेयर्स को फॉर फीचर, मतलब फॉर फीचर किया, यानी कि कैंसिल किया, ठीक है। और देखो बच्चों कॉल्ड अप कितने के लिए किया गया था, तो ट्वेंटी रुपीज, यहाँ पे दिया ना ट्वेंटी रुपीज ईच, ठीक है। तो ये कॉल्ड अप दिया है, बराबर। और देखो बच्चों हमने उसको कैंसिल क्यों किया, जो हमारा शेयर्स है उसको हमने कैंसिल क्यों किया, आगे देखो क्या लिखा है, for non payment of first call of rupees three per share and final call of rupees five per share. यानी कि देखो फर्स्ट कॉल जो तीन रुपया हमने मांगा था उनसे, ठीक है, तो वो इन्होंने नहीं दिया। देखो आपको थोड़ा लिख करके बताऊंगी ना, अच्छे से समझेगा। देखिए बच्चों हमने ना हंड्रेड इक्विटी शेयर्स को क्या किया बच्चों, कैंसिल, कैंसिल कर दिया, ठीक है। और हमने कॉल्ड अप कितने के लिए किया था, तो बीस रुपए के लिए, ठीक है। जिसमें से जब भी हमने ये फर्स्ट, फर्स्ट कॉल उनसे मांगा ना तीन रुपया, ठीक है, तो इन्होंने वो नहीं दिया। फिर उसके बाद जब भी हमने फाइनल कॉल है ना, यस फाइनल कॉल, ठीक है, और फाइनल कॉल पाँच रुपया नहीं दिया, समझ रहे हो। इसके कारण हमने क्या किया, इनका जो शेयर है, शेयर है उसको हमने कैंसिल कर दिया, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बताई गई है। फिर आगे क्या है कि eighty shares, eighty shares of these were reissued at rupees fifteen per share fully paid. देखो बच्चों हमने हंड्रेड इक्विटी शेयर्स को कैंसिल किया था, बराबर। उसके बाद फिर हमने क्या किया, ये कैंसिल करने के बाद 80 शेयर्स को हमने फिर से मार्केट में इशू किया, लेकिन उस टाइम पे प्राइस हमने कितना रखा, फिफ्टीन रुपीज़। देखो पहले कितना था, ट्वेंटी रुपीज़ था, ठीक है, लेकिन अभी कितना रख दिया, फिफ्टीन रुपीज़ हमने रख दिया, ठीक है। तो बस यही आपके इन्फॉर्मेशन है बच्चों। तो इसके लिए आपको एंट्री पास करना है। तो चलिए फिर सबसे पहले तो जो आपके शेयर्स है बच्चों उन्हें हम लोग कैंसिल करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे डाल देते हैं ए, ये हमारा, अ, केस नंबर ए है, ठीक है, ए, जिसका पहला एंट्री क्या आएगा बच्चों? जब भी हम लोग शेयर को कैंसिल करते हैं तो बताइए उसकी एंट्री क्या होती है, क्या करना होता है? इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट को डेबिट देना होता है। क्यों ऐसा? क्योंकि हमने जो भी अमाउंट, अ, इतने शेयर्स का ट्रांसफर किया है कैपिटल अकाउंट में, उसको हम लोग वहाँ से निकालेंगे, ठीक है। तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट को क्या देना है बच्चों? यस, डेबिट देना है। तो चलिए फिर इधर लिखते हैं equity share capital account debit to क्या आएगा? देखो बच्चों उन्होंने क्या क्या नहीं दिया, फर्स्ट कॉल नहीं दिया और फाइनल कॉल नहीं दिया। तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू फर्स्ट कॉल, ऐसे नहीं, to equity share first call लिखिएगा। इक्विटी शेयर ही था ना, यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, यस इक्विटी शेयर, ठीक है। कभी-कभी प्रेफरेंस शेयर भी दिया रहता है तो उस टाइम पे प्रेफरेंस शेयर लिखने का, ठीक। To equity share first call account, फिर यहाँ पे लिखिएगा to equity share final call account, ठीक है बच्चों। अब रुको, अमाउंट कैसे लिखना है आपको बताती हूँ। देखो हम यहाँ पे कितने शेयर्स को कैंसिल कर रहे हैं बच्चों, हंड्रेड शेयर्स को, और शेयर का प्राइस कितना, ट्वेंटी रुपीज है ना। इतने के लिए हमने कॉल्ड अप किया था, याद रखना जितने के लिए हमने कॉल्ड अप किया ना बच्चों वही अमाउंट लेना है आप लोगों को, ठीक है। भले ही उसका फेस वैल्यू कुछ भी होने दो, लेकिन जितना हमने कॉल्ड अप किया वही अमाउंट लेना है, ठीक है। तो हंड्रेड इंटू ट्वेंटी करोगे तो कितना आएगा, टू थाउजेंड आएगा ना। यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों टू थाउजेंड, ठीक है। अब देखो इसमें से आपको क्या क्या नहीं मिला, फर्स्ट कॉल नहीं मिला, मिला, ठीक है। फर्स्ट कॉल पे हमने मांगा कितना था, तीन रुपया मांगा था, तो थ्री इंटू हंड्रेड करो, बोलो क्या आएगा, थ्री हंड्रेड। तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा बच्चों थ्री हंड्रेड, ठीक है। फिर हमने फाइनल कॉल पे पाँच रुपये मांगा था, बराबर, तो वो भी उन्होंने नहीं दिया, ठीक है। तो फाइव इंटू हंड्रेड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव हंड्रेड। अब सुनिएगा बच्चों ध्यान से, यहाँ पे देखो पाँच और तीन मिला करके कितना हो रहा है, खाली बस आठ सौ ही हो रहा है, ठीक है, ओनली एट हंड्रेड, बराबर। अब देखो टू थाउजेंड में से एट हंड्रेड को माइनस करोगे तो कितना आएगा, वन थाउजेंड टू हंड्रेड। तो ये जो वन थाउजेंड टू हंड्रेड है बच्चों, इसको हम लोग किधर लेकर के जाएँगे, ये एक्सेस अमाउंट है। मतलब क्या, सुनो, और मतलब कॉल्ड अप हमने कितने के लिए किया बच्चों, बीस रुपए के लिए किया था, ठीक है, जिसमें से इन्होंने बस ये दोनों नहीं दिया है, बाकी सारे पैसे इन्होंने दिए हैं, समझ रहे हो कि नहीं। जैसे बीस रुपया था ना, तो बारह रुपए इन्होंने दे दिए हैं, ठीक है, जिनको भी ये शेयर जिनके भी पास था उन्होंने ये वाला अमाउंट दे दिया, बस ये वाला नहीं दिया, ठीक है। तो ये वाला जो अमाउंट है ना बच्चों, जो इन्होंने दिया था, उसे हम लोग किधर लेकर के जाएँगे, जो भी एक्सेस अमाउंट है उसको किधर ट्रांसफर करेंगे, बताया था ना आपको, equity share forfeiture account में, ठीक है। तो चलो यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखेंगे, to equity share forfeiture account.
इक्विटी, इक्विटी तो हो गया ना, yes, equity share forfeiture account कितना आएगा बच्चों? यस, 1200। अब इन सभी को जोड़ लो, आ जाएगा 2000। चलिए बच्चों अब इसका नरेशन लिखते हैं। क्या लिखेंगे? बीइंग, हमने क्या किया तो हमने शेयर को, अ, यहाँ पे कैंसिल किया ना, तो लिखते हैं कि being forfeiture of share of 100 equity shares, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर ये वाली एंट्री कंप्लीट हो गई, आप लोग देख सकते हो, ठीक है, समझ में आया ना आपको। अब उसके बाद हमको दूसरी एंट्री पास करनी है। तो देखो बच्चों हमने क्या किया, ये शेयर कैंसिल तो कर दिया, उसके बाद फिर हमने 80 शेयर्स को मार्केट में इशू किया, ठीक है, कितने रुपए में, तो 15 रुपए में। तो अब इसकी एंट्री क्या होगी, तो जब हम लोग शेयर्स को इशू करेंगे तो हमारे पास पैसे आएँगे, और जब भी पैसा आता है तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ता है ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट। लेकिन कितने से डेबिट होगा बच्चों, इस बात को ध्यान में रखना। देखो 80 शेयर्स हैं और कितने रुपए में, 15 रुपए में, मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, आठ पंचे कितना होता है, 40 होता है ना, एट फाइव से फोर्टी फोर आ गया, एट वन से एट, आठ चार बारह, कितना आ गया 1200। यहाँ पे बच्चों हम लोग लिख देंगे 1200। अब मेरी बातों को ध्यान से सुनना, अ, क्या सुनना है। देखो बच्चों यहाँ पे हमने, अ, जैसे कि पहले जो शेयर्स थे बच्चों वो हमने कितने में इशू किए थे, तो 20 रुपए में इशू किए थे, ठीक है। यहाँ पर हमने 5 रुपए का नुकसान कर लिया ना, तो जब भी नुकसान होता है तो उसकी भरपाई कहाँ से की जाती है बताइए, बताया था ना मैंने आपको, ये जो equity share forfeiture account है, ठीक है, इसी से हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमको घाटा हो रहा है उसकी हम लोग भरपाई करेंगे, ठीक है। तो कितना कम पड़ रहा है बच्चों, तो 5 रुपया हमने यहाँ पे घाटा कमाया है ना, तो अभी हम क्या करेंगे, देखो फाइव इंटू एटी कर देंगे, है ना, 5 रुपए के हिसाब से 80 शेयर का पैसा कितना होगा, तो फाइव एट ज़ा कितना होता है, 40 होता है, यानी कि 400 रुपये हो जाएँगे। कितने, 400, ठीक है। ये हम लोग कहाँ से, अ, लेंगे, तो equity share forfeiture account से हम लोग निकालने वाले हैं, ठीक है। तो जब भी हम लोग इधर से पैसा निकालेंगे बच्चों तो इसे हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि equity share forfeiture account, समझे ना, पहले भी तो हमने किया था, ठीक है, तो आप लोग को समझ में आ ही रहा होगा, मुझे ऐसा लगता है, ठीक। थोड़ी सी बस प्रैक्टिस की ज़रूरत है बच्चों, बाकी ये बहुत ही सिंपल है। देखो लिख दिया हमने equity share forfeiture account कितना, 400 से, बराबर। अब उसके बाद ये जो दोनों पैसे हैं, ये वाला पैसा ये वाला पैसा किधर ट्रांसफर करोगे, yes equity share capital account में। तो यहाँ पे हम लिखेंगे to equity share capital account.
ठीक है बच्चों, बताओ अमाउंट कितना आएगा, 1200 और ये 400 मिला करके, यस वेरी गुड, 1600। ठीक है, अब इसका नरेशन क्या आएगा बच्चों, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि being reissue of, reissue of 80 equity shares. ठीक है, हमने क्या किया, 80 इक्विटी शेयर्स को री इशू कर दिया। ठीक है बच्चों, यस, ये दूसरी एंट्री यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब तीसरी एंट्री हमको किसके लिए करनी है पता है आप लोगों को, सोच करके बताइए। देखिए मैंने आपको बताया था कि जब भी हम लोग शेयर्स को क्या कर देते हैं, री इशू कर देते हैं, तो फिर उसके बाद जो भी शेयर फॉरफीचर अकाउंट में पैसा बचा हुआ होता है उसे हमें ट्रांसफर करना पड़ता है। कहाँ पर, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में। पिछले क्वेश्चन बताया था ना क्वेश्चन नंबर 7 में, तो बस हम लोग यहाँ पे वही करने वाले हैं, लेकिन अभी यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेशन चेंज होगा। क्यों चेंज होगा पता है आपको? देखो पिछले क्वेश्चन में क्या हुआ था कि जितने में हमने पहले शेयर्स को इशू, अ, पिछले क्वेश्चन में रुको बता रही हूँ क्या हुआ था। यहाँ पे, अ, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। देखो पिछले क्वेश्चन में क्या हुआ था कि जितने शेयर्स हमने कैंसिल किए थे उतने ही शेयर्स को हमने इशू किया था। ठीक है, पिछले वाले क्वेश्चन की बात कर रही हूँ। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, हमने 100 इक्विटी शेयर्स को कैंसिल किया, लेकिन यहाँ पे इशू कितने का किया, खाली बस 80 शेयर से हमने इशू किए। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा कैलकुलेशन में चेंज आने वाला है, जो कि बहुत आसान है, आपको बता दूंगी। ठीक है, चिंता ना करो। तो देखो बच्चों, पहले तो, अ, यहाँ पे कैलकुलेशन करके आप लोगों को बता देती हूँ। रुको, ये पूरा मुझे रफ करने दो। चलिए बच्चों, अभी यहाँ पे आप लोग थोड़ा ये कैलकुलेशन देख लीजिएगा। ये जो आपको शेयर फॉरफीचर अकाउंट में पैसा दिखाई दे रहा है 1200, ठीक है, ये कितने शेयर्स का हमने इधर लिया था, 100 शेयर्स का। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ 100 which is equal to 1200। ठीक है, समझ में आ रहा है? ये जो अमाउंट है बच्चों ये 100 शेयर्स के हिसाब से है। ठीक है, यहाँ पे हमने कितने शेयर्स इशू करे थे, 80 शेयर्स। ठीक है, तो अगर 100 का इतना है तो फिर 80 का कितना होगा ये आप लोगों को बताना है। तो क्या करना पड़ेगा पता है आपको, 80 को इधर ले लो, चलो 100 को इधर रहने दो, 80 को उधर ले लो, तो 1200 इंटू 80। ठीक है, अब एक काम करो, ये 100 को भी उधर ही ले लो, तो क्या हो जाएगा 1200 इंटू 80 अपॉन 100। ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए बच्चों जल्दी से, तो कितना आएगा, 0 से 0 गया, यहाँ पर ये 0 से 0 गया। ठीक है, चलो मल्टीप्लाई करते हैं, एट जीरो जीरो एट टू सा सिक्सटीन, वन आया, एट वन सा एट वन नाइन, कितना आ गया बच्चों, 960। समझ में आ रहा है, यानी यहाँ पर क्या आएगा 960। ठीक है, देखो 100 शेयर्स के हिसाब से आपका जो फॉरफीचर अकाउंट था ना उसमें इतने पैसे थे। ठीक है, तो 80 शेयर्स के हिसाब से फॉरफीचर अकाउंट में कितने पैसे हो जाएंगे, 960 रुपए। ठीक है, कितना आया 960। अब देखो इसमें से हमने क्या किया बच्चों, ये 400 रुपये हमने निकाल लिए ना, इधर निकाला था कि नहीं, इक्विटी शेयर फॉरफीचर अकाउंट से 400 रुपये हमने निकाल लिए थे, तो इसमें से इसको माइनस करो, बोलो अभी कितना आएगा, तो 0 6 और यहाँ पे आ जाएगा 5, यानी 560 रुपये आपके शेयर फॉरफीचर अकाउंट में बचे हुए हैं। तो इतना पैसा आप लोग क्या करोगे बच्चों, तो इतना आप निकाल लोगे और फिर उसको कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर दोगे। तो एंट्री क्या होगी, देखो जब भी हम लोग इक्विटी शेयर फॉरफीचर अकाउंट से पैसे निकालते हैं तो उसको डेबिट करने का क्या लिखेंगे इधर, Equity share forfeiture account debit. ज़्यादा इसके लिए आप टेंशन मत लो, अभी जो दो केसेस है ना उसमें हम लोग फिर से ये कैलकुलेशन करने वाले हैं, आपको समझेगा, ठीक है, चिंता ना करना। चलो लिखते हैं, equity share forfeiture account, ठीक है, equity share forfeiture account debit, कितने से डेबिट करोगे बच्चों, अभी बताया ना, कहाँ गया ये देखो, पाँच सौ साठ रुपये से, ठीक है। पाँच सौ साठ कैसे आया, नौ सौ साठ में से चार सौ को माइनस किया, चार सौ को क्यों माइनस किया, क्योंकि हमने इतना पैसा तो पहले ही निकाल लिया था ना यहाँ पर, ठीक है। फिर इसे हम लोग लेकर के जाएंगे किसमें, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में, तो क्या लिखेंगे, टू कैपिटल रिजर्व अकाउंट, समझे, यस। कितना, यस पाँच सौ साठ। अब इसका नरेशन लिख दिया जाए बच्चों, क्या बोलते हो, चलो लिख देते हैं। यहाँ पे इसका नरेशन हम लोग कैसे लिखेंगे कि बीइंग प्रोपोर्शनेट, ठीक है, मतलब जो हमारा ये प्रोपोर्शनेट अमाउंट है ना बच्चों, proportionate balance, balance in, in forfeiture account, forfeiture account transfer to, transfer to capital reserve account, समझे कि नहीं। हमने प्रोपोर्शन यहाँ पे निकाला ना बच्चों, डायरेक्टली वो अमाउंट नहीं लिया हमने, इधर ये प्रोपोर्शन निकाला, इसके लिए ये आपको लिखना पड़ेगा प्रोपोर्शनेट, ठीक है, सही है ना। हाँ चलिए ये हमने कर लिया और यहाँ पे इसकी सारी एंट्रीज कंप्लीट हुई, बस इतना ही था। देखो बच्चों यहाँ पे जो आपका केस नंबर ए है ना, ये हो चुका है कंप्लीट, ठीक है। इसमें हमको बस तीन ही एंट्रीज पास करनी थी, ठीक है। पहले तो आपको क्या करना था, जो हमारा शेयर था उसको फॉरफीचर करना था, ठीक है, वो हमने कर दिया। फिर उसके बाद री इशू किया और जो भी बैलेंस अमाउंट था उसको हमने कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे बच्चों आपका दूसरा केस यानी कि बी। तो सब लोग रेडी हैं, पहला समझा ना, यस। चलो अभी दूसरे की बात कर लेते हैं। तो इसमें क्या दिया गया है पढ़ते हैं एक बार। देखो भक्ति लिमिटेड, अब यहाँ पे दूसरा लिमिटेड आ गया, मतलब दूसरी कंपनी आ गई, पहले आशा लिमिटेड था, अब भक्ति लिमिटेड आ गया। Bhakti limited forfeited hundred equity shares of rupees ten. अब सुनो बच्चों, देखो ये जो दस रुपये यहाँ पे दिया गया है ना, थोड़ा बुक में भी देख लिया करो, ठीक है, बुक में ही आप लोगों को देखना है, इधर उधर बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। उधर देखो क्या लिखा है कि Bhakti limited forfeited hundred equity shares of rupees ten, और उसके आगे देखो क्या लिखा है बच्चों, रुपीज सिक्स कॉल्ड अप, यानी कि देखो उसका अमाउंट कितना है, जो आपके शेयर्स है उसका अमाउंट कितना, मतलब उसका जो प्राइस है वो कितना है बच्चों, दस रुपए है, लेकिन हमने कॉल्ड अप कितना किया है, ओनली छः रुपए, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी हम लोग इधर ये फॉरफीचर करेंगे ना बच्चों, तो वहाँ पे अमाउंट कितना लेंगे, छः रुपये ही लेंगे, गलती से भी दस रुपया मत लेना, ठीक है। जितना का कॉल्ड अप करोगे वही आप लोगों को लेना है, ठीक है। चलो देखते हैं, on which the share holder paid application and allotment of rupees five per share. देखो बच्चों होता क्या है, अ, रुको बताती हूँ, ये दूसरा वाला केस, ठीक है।
कितने शेयर्स को हम लोग यहाँ पे फॉरफीचर मतलब कैंसिल करने वाले हैं बच्चों, हंड्रेड इक्विटी शेयर्स को, ठीक है। तो इक्विटी शेयर का फेस वैल्यू तो दस रुपया है, लेकिन हमने कॉल्ड अप कितना किया है, ओनली छः रुपये, ठीक है, जिसमें से पाँच रुपये आप लोगों को मिल चुके हैं। तो मिला कितना नहीं, एक रुपया हमको नहीं मिला। तो ये एक रुपये कहाँ पर जाएगा बच्चों, yes very good, calls in arrears में जाएगा। जो पैसा हमको नहीं मिलता है उसे हम लोग कॉल्स इन अरियर्स ही तो बोलते हैं ना। जैसे कि यहाँ पर हमें ये जो दो अमाउंट नहीं मिले थे, ये दोनों हमारे लिए क्या है बच्चों, कॉल्स इन अरियर्स है, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये एक रुपया कहाँ पर जाएगा, कॉल्स इन अरियर्स में जाएगा, ठीक। फिर of this eighty shares were reissued as fully paid up, uh, paid up for rupees six per share. देखो बच्चों, आपकी टेक्स्ट बुक में ना उधर कहीं पे आपके टेक्स्ट बुक में देखना उधर सिक्सटीन दिया होगा, तो अगर सिक्सटीन, अगर सिक्स दिया है तब तो अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपके टेक्स्ट बुक में सिक्सटीन दिया गया है बच्चों, तो इस वन को थोड़ा कैंसिल कर लीजिएगा, यहाँ पे आएगा ओनली सिक्स, रुपीज सिक्स, ठीक है। तो वो थोड़ा करेक्शन है, आप लोग सही कर लेना, बराबर। तो हमने क्या किया बच्चों, एटी शेयर्स को फिर से मार्केट में इशू किया, लेकिन इस टाइम पे हमने इसका प्राइस कितना रखा, छः रुपये रखा, ठीक है। यानी पहले जितना कॉल्ड अप किया था उतना ही प्राइस रखा। इसका मतलब आप समझ रहे हो, यहाँ पे हमको कुछ भी घाटा नहीं होने वाला, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पे जो हमको नुकसान हुआ था उसकी भरपाई हमने शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट से की थी, तो यहाँ पे आपको वो चीज़ नहीं करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे आपको नुकसान ही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो चलो वो देखेंगे बाद में, पहले तो अभी, अ, यहाँ पे इसकी एंट्री करते हैं। यहाँ पे डालते हैं केस नंबर बी, ठीक है, इसका पहला एंट्री। तो सबसे पहले जो आपका शेयर है बच्चों उसे आप लोगों को कैंसिल करना है। तो क्या करना होता है, क्या लिखेंगे हम लोग, पैसा निकालेंगे ना हमारे कैपिटल अकाउंट से जो भी हमने ट्रांसफर कर दिया है, तो क्या लिखेंगे, देखो equity share forfeiture account debit, forfeiture नहीं कैपिटल, ठीक है, equity share capital account debit to क्या आएगा बच्चों, आपको क्या लगता है, तो कॉल्स इन अरियर्स, ठीक है। कॉल्स इन अरियर्स क्यों आएगा, रुको पहले यहाँ पे इसका अमाउंट लिख देती हूँ। देखो बच्चों, हमने कॉल्ड अप कितने का किया था, छह रुपए का, तो हंड्रेड इंटू छः करो कितना आएगा, छः सौ। तो यहाँ पे आप लोग अमाउंट लिखिएगा छः सौ रुपये, ठीक है। अब देखो इसमें से होता क्या है कि एक रुपया जो है ना बच्चों, ये हमको नहीं मिला, खाली बस इतना ही मिला है। ध्यान से सुनो मेरी बातों को, खाली बस इतना ही मिला है, ये एक रुपया आपको नहीं मिला है, तो ये आपका क्या कहलाएगा, कॉल्स इन अरियर्स, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे to calls in arrears account, ठीक है। कितना अमाउंट आएगा पता है आप लोगों को, तो वन इंटू हंड्रेड करो, कितना आएगा, हंड्रेड, ठीक। उसके बाद बच्चों ये जो पाँच रुपया हमको मिला था, ठीक है, मतलब ये शेयर्स का, ये हंड्रेड शेयर्स का जो हमको पाँच रुपये मिल चुका है उसे हम लोग किधर लेकर के जाएंगे, यस बच्चों कहाँ पर, equity share forfeiture account में। तो यहाँ पे हम लिखेंगे to equity share forfeiture account.
ठीक, अमाउंट कितना आएगा, ये देखो मैंने कहीं जहाज ही उड़ रहा है, रुको अमाउंट इधर लिखने दो, ये हंड्रेड इधर और यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा फाइव हंड्रेड। फाइव हंड्रेड कैसे आया, पाँच रुपया मिला ना, तो फाइव इंटू हंड्रेड कर देंगे तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है, अब इसका नरेशन लिख देते हैं। क्या लिखेंगे कि being forfeiture of, forfeiture of कितने शेयर्स को, हंड्रेड शेयर्स को कैंसिल किया ना, हंड्रेड इक्विटी शेयर्स। ठीक है बच्चों, तो ये वाली एंट्री आप लोगों को समझ में आई गई होगी फॉरफीचर वाली, है ना। अब आपके लिए कुछ भी नया नहीं है, अब आप पुराने हो चुके हो, तो सारी चीज़ें आपको समझ में आनी ही चाहिए। चलिए बच्चों आगे का देखते हैं। तो यहाँ पर हमने शेयर्स को कैंसिल तो कर दिया, फिर उसके बाद क्या किया गया, तो मार्केट में 80 शेयर्स को इशू किया गया, कितने में, तो छः रुपये में। ठीक है, तो यहाँ पे हमको कुछ भी नुकसान नहीं हुआ है। क्यों नहीं नुकसान हुआ है, क्योंकि पहले हमने कॉल्ड अप कितने के लिए किया था, तो छः रुपये के लिए ही किया था, और फिर बाद में हमने जब भी शेयर्स को री इशू किया तो भी पैसा कितना रखा, मतलब जो अमाउंट है, प्राइस है, वो कितना रखा, छः रुपये ही रखा, यानी हमें यहाँ पे कुछ भी नुकसान नहीं हुआ। ठीक है, तो अब देखो बच्चों इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, तो बैंक अकाउंट को आप लोग डेबिट करोगे क्योंकि आपके पास पैसा आ रहा है। ठीक है, bank account debit, bank account debit to जो भी पैसा आएगा उसे हम लोग किधर ट्रांसफर करेंगे, तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे। तो क्या लिखेंगे इधर, to equity share capital account. ठीक है, इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट। ठीक है बच्चों, अब देखो अमाउंट कितना आएगा, तो मल्टीप्लाई कर दो, six into eighty, six eight क्या होता है फोर्टी एट, यानी कि चार सौ अस्सी रुपये। यहाँ पे हम लिख देंगे फोर हंड्रेड एंड एटी, यहाँ पे भी लिख देंगे फोर हंड्रेड एंड एटी। ठीक है, इसका नरेशन क्या आएगा कि being reissue of, reissue of कितने शेयर्स को री इशू किया, तो एटी शेयर्स को, तो reissue of eighty equity shares, या फिर ऐसे खाली बस शेयर्स लिख दो चलेगा, एटी शेयर्स। और लिखना है तो और भी लिख सकते हो, या फिर बस इतना ही चलेगा। चलो शॉर्ट में नरेशन लिख दिया हमने। ठीक है, नरेशन अपने मन से लिखने का, जो किया है ना वो इधर सोच करके लिख देने का बस। चलो अभी तीसरा यहाँ पे करते हैं, ये वाला आपको समझाना। अब देखो बच्चों, ये जो शेयर फॉरफीचर अकाउंट में जो भी अमाउंट, मतलब जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट है उसे हम लोग अभी किधर ट्रांसफर करेंगे, तो कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। ठीक है, आपको करना ही है, जब भी आप शेयर को री इशू कर लेते हो ना, उसके बाद आपको जो भी पैसा है उसे आपको कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर करना मतलब करना है। ठीक है, तो चलिए फिर क्या करेंगे हम लोग, जो फॉरफीचर अकाउंट है वहां से पैसा निकालेंगे और फिर कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। तो क्या लिखेंगे हम लोग इधर, equity share forfeiture account debit, equity share forfeiture account debit to capital reserve account. ठीक, अब देखो बच्चों इसका अमाउंट कितना आएगा ये आपको समझना पड़ेगा। ये जो यहाँ पे फॉरफीचर अकाउंट में पैसा है ना बच्चों, ये कितने शेयर्स का है, तो 100 शेयर्स का, ठीक है। यहाँ पे हमको प्रोपोर्शन निकालना पड़ेगा, समझ रहे हो, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। देखो अगर 100 शेयर्स का कितना अमाउंट है, 500 रुपये है, तो फिर 80 शेयर्स का कितना होगा ये हम लोगों को बताना है, ठीक है। तो कैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, सेम टू सेम तरीके से यहाँ पे भी हम लोग करने वाले हैं। क्या करेंगे, 80 को उधर ले लो तो 500 इंटू एटी हो जाएगा, और ये जो 100 है इसको भी इधर बुला लो, ये आ गया इधर, 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, एट फाइव से क्या होता है बच्चों, 40 होता है, ये वाला 0 इधर, यानी कि 400 रुपये, ठीक है। तो ये 400 का 400 आप लोग सीधे सीधे लिख दीजिएगा, इसमें से आपको कुछ भी माइनस करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों माइनस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हमने अ, कुछ भी यहाँ पे अमाउंट नहीं लिया है। अगर हम लिए रहते तो फिर वो पैसे को इसमें से माइनस करते और जो अमाउंट बचता वो हम इधर लिखते, लेकिन यहाँ पे तो हमने ऐसा कुछ किया नहीं ना, तो सीधे सीधे 400 रुपया उधर लिख दो, बस आपका काम खत्म, ठीक है। तो क्या लिखोगे इसका नरेशन, यही लिखना। अ, यहाँ पे जो लिखा था ना कि being proportionate balance, uh, balance, balance, एक minute, balance in forfeiture account, ठीक है, ऐसे लिखना था ना, इन, यहाँ पे इन आएगा, वही तो मैं कंफ्यूजन में थी, चलो कोई नहीं, सही कर देती हूँ। यस, यही उठा करके लिख दीजिएगा कि being proportionate balance in forfeiture account transfer to capital reserve account, ठीक है बच्चों, समझ गए। तो देख लीजिए यहाँ पे जो आपका कंडीशन नंबर बी था ना वो भी कंप्लीट हुआ, इसमें भी हमको 3 एंट्रीज करनी थी जो हमने इधर कर दिया, ठीक है, सबका नरेशन भी लिख दिया। अब उसके बाद हमको तीसरा केस देखना है यानी कि सी, ठीक है, चलिए उसको भी कर लेते हैं। यहाँ पे सी, सी की पहली एंट्री, पहले तो क्वेश्चन एक बार समझते हैं उसके बाद से करेंगे ना एंट्री। चलो देखते हैं कि इसमें क्या दिया है। अ, Konark limited forfeits 50 shares of rupees 10 each, और फिर, अ, कॉल्ड अप कितने का किया गया बच्चों, 8 रुपए का, ठीक है। तो जितने से कॉल्ड अप किया जाएगा वही वाला अमाउंट आपको लेना है, मैं बार बार बोल रही हूँ ध्यान से सुनो, ठीक है।
फिर the share, the share holder fail to pay first, first call of rupees 3 पर share, later on 30 shares of these were reissued at, at rupees 7 पर शेयर। देखो बच्चों इसका थोड़ा, uh, पूरा आप अच्छे से थोड़ा समझिए। कितने शेयर्स को हमें कैंसिल करना है बच्चों, तो 50 शेयर्स को, ठीक है। और हमने कॉल्ड अप कितने के लिए किया था, देखो शेयर का वैसे फेस वैल्यू तो 10 रुपीज़ है, लेकिन हमने कॉल्ड अप कितने का किया था बच्चों, 8 रुपए का ही कॉल्ड अप किया था, ठीक है। तो इसीलिए जितना आप कॉल्ड अप करते हो, कॉल्ड अप करना मतलब क्या, जो जो हमने मांगा, जैसे कि एप्लीकेशन अलॉटमेंट हो गया, फिर फर्स्ट कॉल फाइनल कॉल, ठीक है, तो वो होता है आपका कॉल्ड अप, बराबर। तो कितना है, 8 रुपये है, ठीक है। तो इतने शेयर्स को हमें कैंसिल करना है, तो चलिए फिर कैंसिल ही कर देते हैं। तो क्या लिखेंगे, जब भी शेयर को कैंसिल किया जाता है तो हम लोग क्या करते हैं, जो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट है वहाँ से हम लोग पैसे को निकालते हैं। तो क्या लिखेंगे, equity share, equity share capital account debit, कितने से डेबिट होगा बच्चों, तो 50 इंटू एट करो, कितना आएगा, और एट फाइव से फोर्टी होता है ना, यहाँ पे आ जाएगा 400, ठीक। फिर अभी ध्यान से सुनो बच्चों, अ, कितना पैसा आपको नहीं मिला, कौन सा पैसा नहीं मिला, देखो आगे क्या लिखा है कि the share holder fail to pay first call of rupees 3 पर शेयर, यानी कि उसने ना बच्चों फर्स्ट कॉल जब भी हमने किया ना फर्स्ट कॉल, ठीक है, तो वो, अ, वो उसने पैसा नहीं दिया, ठीक है। कितना मांगा था, तो 3 रुपये मांगा था, लेकिन उसने नहीं दिया, ठीक है। तो ये किसमें जाएगा आपका, कॉल्स इन अरियर्स में जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, to equity share first call account. Amount कितना आएगा, तो देखो यहाँ पे 3 रुपया हमने मांगा था ना, तो 3 इंटू फिफ्टी करो, 3 इंटू फिफ्टी। आप लोग एक काम कर सकते हो, पेंसिल से ना अपना ऐसे बगल में ना इसके लिखते जाओ, ठीक है, ताकि बाद में पढ़ने बैठो तो आपको समझ में आए कि ये अमाउंट कहाँ से आया, नहीं तो फिर कंफ्यूजन में रहोगे, ठीक है। ऐसे पेंसिल से ना ऐसे लिख लिया करो कि 3, अ, इंटू फिफ्टी, ठीक, तो कितना हो जाएगा, फाइव थ्री का क्या होता है, 15 होता है, यानी एक सौ पचास रुपये यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब 150 में से, अ, 400 में से 150 को माइनस करो, कितना आएगा बच्चों, 250 आएगा, ठीक है। तो ये जो बचा हुआ 250 रुपये है बच्चों, इसे हम लोग किधर ट्रांसफर करेंगे, yes equity share forfeiture account में ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं to equity share forfeiture account, कितना आएगा, तो 400 माइनस वन फिफ्टी, तो 0, 10 में से 5 गया तो 5, यस 250, यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों 250, ठीक है। अब इसका नरेशन क्या आ जाएगा, तो चलिए इसका नरेशन लिखते हैं। क्या लिखेंगे, being Forfeiture of forfeiture of fifty shares ठीक है, ये शेयर्स को बच्चों हमने कैंसिल क्यों किया? तो यहाँ पे बता दीजिए on account of on account of non payment of non payment of call money ठीक है, जब इन्होंने कॉल मनी नहीं दिया तो हमने इनके शेयर को कैंसिल कर दिया, ठीक है। चलिए, ये वाली एंट्री यहाँ पे कंप्लीट हो गई, आप लोग देख सकते हो। ठीक बच्चों, उसके बाद से हमने क्या किया तो मार्केट में फिर से शेयर्स को इशू किया, लेकिन इस टाइम पे कितने शेयर्स इशू करे हमने? ओनली थर्टी शेयर्स, ठीक है। और प्राइस कितना रखा बच्चों? तो सात रुपया, ठीक है। मतलब यहाँ पे हमको कितने का घाटा हो रहा है? पहले हमने कॉल्ड अप कितने से किया था? तो आठ रुपये से हमने कॉल्ड अप किया था, और जब भी हमने फिर से शेयर्स को इशू किया तो उस टाइम पे प्राइस हमने कितना रखा? खाली बस सात रुपया, यानी हमको यहाँ पर बच्चों एक रुपये का घाटा हो रहा है, ठीक है। तो ये जो एक रुपये का नुकसान हो रहा है ना, इसकी भरपाई कहाँ से की जाएगी? तो ये जो शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट आप देख रहे हो ना, यहीं से की जाएगी। तो चलिए फिर इसकी एंट्री हम लोग करते हैं, एंट्री नंबर टू क्या लिखेंगे? बैंक अकाउंट डेबिट, अमाउंट कितना आएगा पता है आप लोगों को? इधर थोड़ा ना ऐसे लिख लिया करो ब्रैकेट में करके। तो थर्टी शेयर्स हमने इशू करे और अमाउंट कितना रखा, मतलब प्राइस कितना रखा, सात रुपया। जब दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, सेवन थ्री सा ट्वेंटी वन, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा बच्चों दो सौ दस रुपया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमको नुकसान कितने का हो रहा था, एक रुपये से नुकसान हो रहा था ना, तो अभी हम लोग ये नुकसान की भरपाई यहाँ से करने वाले हैं, तो इसको अभी हमें डेबिट देना पड़ेगा, क्योंकि जो भी पैसा मतलब जो भी हमको नुकसान हो रहा है वो हम लोग इधर से निकालने वाले हैं ना। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, equity share forfeiture account, ठीक है, equity share forfeiture account, forfeiture account debit, ठीक है। अब देखो बच्चों अमाउंट कितना आएगा, तो वन इंटू थर्टी कर दो, कितना आएगा, तीस रुपया। तो यहाँ पर हम लिख देंगे तीस, ठीक है। और ये जो दोनों पैसा है बच्चों दो सौ दस और ये तीस रुपये, इसको हम लोग किधर लेकर के जाएँगे बताइए जल्दी से। Yes, equity share capital account में लेकर के जाएँगे, बराबर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे to equity share capital account, amount कितना आ जाएगा, दो सौ दस और दो सौ तीस मिला करके दो सौ दस और तीस दो सौ चालीस, ठीक है, ऐसे। यस, इसका नरेशन हम लोग क्या लिखेंगे कि being reissue of thirty shares, ठीक। चलिए ये भी हमने कर दिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे बच्चों, जो भी फॉर फ्यूचर अकाउंट में एक्स्ट्रा अमाउंट है उसे हम लोग ट्रांसफर कर देंगे कैपिटल रिजर्व अकाउंट में, ठीक है। तो चलिए फिर तीसरी एंट्री कर देते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा कैलकुलेशन कर लेते हैं। देखो बच्चों यहाँ पे ये जो शेयर फॉर फ्यूचर अकाउंट में आपको ये जो पैसा दिखाई दे रहा है दो सौ पचास रुपये, ये कितने शेयर्स के हिसाब से है, पचास शेयर्स के हिसाब से है। तो यहाँ पे लिखेंगे फिफ्टी फिफ्टी शेयर्स का कितना दिया है? दो सौ पचास, दिख रहा है आपको? देखो दो सौ पचास, ठीक है। फिर हमने मार्केट में कितने शेयर्स इशू करे थे बच्चों? थर्टी शेयर्स, ठीक है। तो थर्टी शेयर्स का कितना होगा? फिर से आपको वही क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है, थर्टी को इधर ले लो, फिफ्टी को भी। तो देखो क्या होगा, टू फिफ्टी इंटू थर्टी उधर जाएगा, यस, फिर ये फिफ्टी इधर आ जाएगा, ठीक है। अब क्या जीरो से जीरो कैंसिल, फिर क्या होगा बच्चों? देखो फाइव वन से फाइव, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे आ गया फिफ्टी, फिफ्टी इंटू थ्री करेंगे तो कितना आएगा? वन हंड्रेड एंड फिफ्टी, ठीक है। तो यहाँ पे तीस रुपये के हिसाब से कितना आ गया बच्चों? एक सौ पचास रुपये। अब सुनो मेरी बातों को ध्यान से, ये एक सौ पचास रुपये में से हमने क्या किया है, तीस रुपया बोरो कर लिया ना, निकाल लिया था, ठीक है। तो पैसा मतलब तो अमाउंट एक्चुअल में हमें कितना लेना पड़ेगा, देखो पहले तो इसमें से इसको माइनस कर दो, एक सौ पचास माइनस तीस करोगे तो कितना आएगा बच्चों? एक सौ बीस रुपये, ठीक है। चाहिए तो इसको ना आप वर्किंग नोट में लिख लो, ठीक है, वर्किंग नोट में ये सब करके दिखाना, ठीक। तो ये एक सौ बीस रुपये को हम लोग कहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे बच्चों? कैपिटल रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफ़र करने वाले हैं, याद रखिएगा। पहले लिख दूँ क्या, चलो यहाँ पे अमाउंट में लिख देती हूँ एक सौ बीस, ठीक है। एक सौ बीस कैसे आया, तो ऐसे आया, चाहिए तो लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक। चलिए अब मैं इसको मिटा देती हूँ, फिर यहाँ पे लास्ट एंट्री हम लोग कर देते हैं। देखो लास्ट वाले क्वेश्चन से देख करके डरना मत, मतलब ये जो क्वेश्चन नंबर एट है ना, इससे बहुत सारे बच्चे डर जाते हैं, तो आपको डरना नहीं है, क्योंकि देखो हर एक केस में हमको वही करना था। पहले वाले केस में भी हमको वही तीन एंट्रीज पास करनी थी, दूसरे में भी वही करना था, तीसरे में भी वही करना था, है ना। तो जब आप ये तीनों के प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको आसान लगने लगेगा, ठीक है। चलो देखते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे equity share forfeiture account debit to capital reserve account, ठीक। अमाउंट लिख दिया इधर 120, इसको थोड़ा ऊपर लिख देते हैं। इसका नरेशन आप क्या लिखोगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि being proportionate balance in forfeiture account, forfeiture account transfer to, कहाँ पे ट्रांसफर किया, तो कैपिटल रिजर्व अकाउंट में, कैपिटल रिजर्व अकाउंट, ठीक है बच्चों, समझ गए? तो ये एंट्री यहाँ पर कंप्लीट हुई कंप्लीट हुई, ठीक है। इसी के साथ ही जो आपका केस नंबर थ्री था ना, ये भी पूरा हुआ, ठीक है। देखो मतलब केस नंबर थ्री यानी कि सी, ठीक है, ये वाला भी हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना है बच्चों, तो इसका टोटल करना है। चलिए फटाफट से इसका टोटल कर लेते हैं। देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पे इसका टोटल कर दिया, कितना आता है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है। दोनों ही कॉलम्स में लिख लीजिएगा सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड, उधर भी लिखना सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है। तो फाइनली आपका ये जो लेसन नंबर एट है ना बच्चों, ये हो चुका है कंप्लीट, ठीक। और आप लोग को बता दूं कि प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स तो मैंने करवाई ही है, बाकी जो आपके इलस्ट्रेशंस दिए गए हैं आपके टेक्स्ट बुक में, उनकी प्रैक्टिस आपको खुद से करनी है, क्योंकि क्वेश्चन भी दिया रहता है, सॉल्यूशन भी दिया रहता है, तो उसमें से देख करके आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस की अच्छे से प्रैक्टिस करो, ओके। तो चलो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए लेसन के साथ, ठीक है। तब तक के लिए बच्चों नमस्ते।